नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो एक बार फिर से pakistan और afghanistan के बीच की जो सीमा रेखा है वो सुर्खियों में आ चुकी है। pakistan सरकार के द्वारा आज से लगभग एक हफ्ता पहले ये कहा गया था कि जून थर्टीएथ के पहले पहले हम इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को खत्म कर देंगे, लेकिन ये वाला अब फाइनल अपडेट कोई सामने नहीं आया है। pakistan ने ये कहा था कि लगभग अट्ठासी परसेंट जो काम है वो यहाँ पे खत्म हो चुका है, बट अभी भी कोई फाइनल अपडेट गवर्नमेंट के द्वारा नहीं दिया गया है। एनीवेज, हम यहाँ पे आपके साथ बात करने वाले हैं कि एग्जैक्टली जो ये आपस दो कंट्री के आपस का बॉर्डर है ये क्या है, यहां पर क्यों pakistan इसको बनाने में इतना इंटरेस्टेड है। ऑल्सो बात करेंगे afghanistan इस चीज के इतना खिलाफ क्यों है और आगे जाके इसकी इंप्लीकेशंस क्या-क्या हो सकती हैं उसको भी समझा जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए Telegram Channel से कर सकते हैं। ऑल्सो आप चाहें तो मुझसे इंस्टाग्राम, ट्विटर के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। यहाँ पे सबके सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा, ये देखिए वॉइस ऑफ अमेरिका के नाम से ये एक अखबार है जिसने कि आज से लगभग छह महीने पहले इस चीज को कवर किया था। Pakistan says Afghan border fence nearly complete. उस टाइम पर भी pakistan के अधिकारी ने कहा था कि लगभग एक महीने से पैंतालीस दिन के अंदर अंदर बॉर्डर की हम fencing खत्म कर देंगे, लेकिन वो बात दिसंबर की थी और आज की बात आपके सामने है जून बीस की। Pakistan to complete the fencing of border with Afghanistan by June end, यानी कि जून थर्टीएथ के पहले खत्म करना था। ये pakistan के ही एक मिनिस्टर के द्वारा कहा गया था। और यहां पर इन्होंने अपडेट ये भी दिया था कि अट्ठासी percent work on the fencing of the border with Pakistan has already been completed, लेकिन अगर आप यहां पे देखें कोई लेटेस्ट अपडेट सामने नहीं आया है। हम यहां पे बात कर लेते हैं इस बॉर्डर के बारे में। दोस्तों जो pakistan और afghanistan के बीच का बॉर्डर है इसको असल में नाम दिया गया था Durand Line. ये वाला जो बॉर्डर है अप्रोक्सीमेटली छब्बीस सौ सत्तर किलोमीटर के आसपास का बॉर्डर है जो कि इन दोनों कंट्रीज को डिवाइड करता है। इस बॉर्डर की जो एस्टैब्लिशमेंट थी, इसकी जो स्थापना थी, ये लगभग अठारह सौ तिरानवे में करी गई थी एज द इंटरनेशनल बॉर्डर, जिस टाइम पे ब्रिटिश इंडिया और afghanistan के जो एमिरेट्स के बीच में दूसरा एंग्लो अफगान वॉर जो था वो यहां पर खत्म हुआ था। उस टाइम पे ब्रिटिश इंडिया का ही हिस्सा था pakistan, तो उस टाइम पर जो ब्रिटिश इंडिया के सिविल सर्वेंट्स थे जिनका नाम था मॉर्टिमर ड्यूरांड और उधर से अफगान के एमीर थे जिनका नाम था अब्दुल रहमान खान, इन्होंने आपसी समझौता करके इस पर्टिकुलर Durand Line को फाइनलाइज किया था। मैंने इसको एक फिजिकल मैप के माध्यम से दिखाया है किस तरीके से Durand Line जो है दोनों कंट्रीज को सेपरेट करती है। इंटरेस्टिंग बात यहां पर यह है कि उस टाइम से लेकर आज टाइम तक, यानी कि अफगान की किसी भी गवर्नमेंट ने इस Durand Line को कभी भी अपना जो है सही बॉर्डर नहीं माना है, उन्होंने कभी भी इसको रिकॉग्नाइज नहीं किया है since nineteen forty seven. What is the prime reason? उनका मानना बेसिकली ये है कि ये जो बॉर्डर है ये गलत तरीके से ड्रॉ किया गया है, बिकॉज इसके चलते जो आपकी पश्तून्स की पॉपुलेशन है वो बढ़ जाती है। कुछ पश्तून जो है वो afghanistan में रह जाते हैं, कुछ पश्तून जो है वो pakistan के नॉर्थ वेस्टर्न हिस्से में रह जाते हैं। पर्टिकुलरली बात करें तो यहां पर जो pakistan का ये वाला एरिया है जिसको कि हम खैबर पख्तूनख्वा प्रोविंस के नाम से भी जानते हैं, इस इलाके में कई सारे पश्तून्स हैं जो कि असल में afghanistan ट्रेडिशन को फॉलो करते हैं, लेकिन Durand Line की वजह से वो यहां पर डिवाइड हो जाते हैं। नाउ सवाल यह आता है कि pakistan ने यहां पर फिर बॉर्डर बनाने की यहां पर इतनी मुशक्कत क्यों करी? देखिए, बड़ी सिंपल सी बात है। असल में क्या था कि afghanistan से दो बड़ी दिक्कतें सामने आ रही थी। एक तो हीरोइन ट्रेड, यानी कि जो आपके ड्रग्स का ट्रेड था वो afghanistan से होते हुए pakistan आता था और pakistan से होते हुए आगे भारत में भी जा रहा था। खैर, यहां पर pakistan का मेन मुद्दा यह था कि ये ड्रग्स की ट्रेड को हमें बंद करना है, तो ये तो एक पहला कारण था। दूसरा कारण ये था कि यहां पर उग्रवाद काफी तेजी से फैल रहा है और ये क्योंकि बॉर्डर के ऊपर fencing नहीं करी हुई है, ये उग्रवाद धीरे धीरे pakistan के अंदर भी आ रहा है। ये दो बड़े कारण थे जिसकी वजह से pakistan ने इतना बड़ा फैसला लिया था और ये फैसला सरकार के द्वारा 2016 में लिया गया था। और यहां पर pakistan को ये काफी अच्छे से मालूम था कि इसकी fencing करनी कोई आसान टास्क नहीं होने वाली है, बिकॉज यहां पर जो इसकी टेरेन है, जो इसकी ज्योग्राफी है, ये काफी ज्यादा मुश्किल है। और चलिए मान भी लेते हैं कि आपने इसकी fencing कर दी, कल को यहां पर इसकी मैनिंग करना और भी मुश्किल होगा, बिकॉज यहां का जो एटमॉस्फेयर, यहाँ का जो क्लाइमेट है वो और भी ज्यादा कठिन है। आपके सामने एक इमेज शो कर रहा हूं, ये एक इलाका है जो कि दिखाता है afghanistan और pakistan के बीच का जो बॉर्डर है। ये रॉयटर्स के द्वारा शेयर करी गई इमेज है। The terrain and the geography both are very very tough over here. Now सवाल ये आता है कि क्या वाकई में ये वाली फेंस इतनी सक्सेसफुल होगी? pakistan ने अपने कुछ रीजन सामने पेश किए हैं और इवन दो अफगान इसको मानता नहीं है, लेकिन अब जब pakistan इसको fencing करने का स्टेप तो ले ही चुकी है, क्या ये वाकई में इफेक्टिव होगी या नहीं होगी? सबसे पहले तो ये कहा जाता है कि जो हीरोइन की ट्रेड है वो यहाँ पे नहीं रुकने वाली है। उसके पीछे दो बड़े कारण हैं। पहला कारण तो ये था कि उसका जो स्केल है ना, उस ट्रेड का जो पैमाना है वो इतना बढ़ चुका है, उसमें प्रॉफिटेबिलिटी स्मगलिंग में इतनी बढ़ चुकी है कि जो स्मगलर्स हैं वो इतनी आसानी से यहां पर नहीं मानने वाले हैं। दूसरी चीज, ऐसा भी कहा जाता है कि असल में ये व्यापार जो था ये केवल और केवल इसलिए नहीं हो रहा था कि यहां पर फेंस नहीं थी, ये व्यापार इसलिए भी हो रहा था बिकॉज pakistan की जो आर्मी है वो इतनी करप्ट है कि वो इन पर्टिकुलर स्मगलर्स को कभी रोकती ही नहीं थी। ये काफी बड़ा कारण बना यहां पर ये fencing के बगैर भी इस ट्रेड के चलने का। दूसरी बड़ी दिक्कत असल में इस fencing के बाद अफगानिस्तानियों को भी आने वाली है। pakistan यहां पे ये बोलता है कि हम यहां पे afghanistan में सुख और शांति चाहते हैं, लेकिन दूसरी तरफ अगर मान लीजिए pakistan आज ये पर्टिकुलर फेंस को लगा रहा है तो इसका मतलब ये है कि pakistan वहां पर जो अफगानिस्तानी के लोग हैं उनको pakistan में आने से मना कर रहा है, यानी कि वो किसी भी तरीके से उनको सपोर्ट नहीं करने वाला है। ये जो मुद्दे थे afghanistan के डायस्पोरा के द्वारा उठाए गए थे नीदरलैंड्स में, और उन्होंने कहा कि ये चीज बिल्कुल गलत है। pakistan एक तरफ बोलता है कि हमारी जो पॉलिसी है afghanistan में वो स्ट्रेटेजिक डेप्थ की है, लेकिन असल में यहां पर pakistan afghanistan की मुसीबतों की तरफ ऑलमोस्ट इनडिफरेंट तरीके से बिहेव कर रहा है। इतना ही नहीं दोस्तों, ऐसा भी कहा जाता है afghanistan के कई सारे अधिकारी हैं वो ये मानते हैं कि ये आप fencing करो या ना करो, लेकिन जो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं, जो उग्रवादी समूह हैं, वो तो आपके fencing को तोड़कर यहां पर अंदर आ ही जाएंगे। इनफैक्ट एक अधिकारी ने बड़ी यहां पर हंसते हुए कहा कि जब आप वहां पे fencing के बाद किसी इंसान को खड़ा नहीं करने वाले हो तो कोई भी वहां पे जाएगा, बड़ी सी कैंची लेगा और उस तार को काटकर आपके देश में घुस आएगा, तो फेंस हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता है।
और साथ ही में उनका यह भी मानना है कि इस फेंसेस के थ्रू बेसिकली क्या होने वाला है कि जो पश्तून्स हैं वो डेफिनेटली और भी ज्यादा बटने वाले हैं, जो कि ऑलरेडी बट चुके थे because of the Durand line. लेकिन ये अगर आप एक मैकेनिकल फेंस यहाँ पे लगा देंगे, जो ऐसे पश्तून्स जिनकी लैंग्वेज, कल्चर, ट्रेडिशन और हिस्ट्री शेयर्ड है, वो भी यहाँ पर बट जाएगी। तो ये सारे के सारे मुद्दे सामने आ रहे हैं। और यहां पर फाइनली अगर आप देखें, pakistan के पीएम ने जस्ट दो दिन पहले ये कह दिया कि अगर मान लीजिए तालिबान afghanistan में एक काफी ज्यादा अच्छे तरीके से पावर को सीज कर लेती है या फिर फोर्सिबली पावर को सीज कर लेती है, उस केस में मैं Durand Line को क्लोज कर दूंगा। समझना काफी मुश्किल है कि एग्जैक्टली pakistan की स्ट्रैटेजी आखिरकार है तो क्या है। क्या वो pakistan Afghanistan को एक्चुअली सपोर्ट करना चाहता है या pakistan केवल अपने बारे में सोच रहा है? क्या pakistan यहां पर जो तालिबान है उसको सपोर्ट करना चाहता है या फिर pakistan जो है तालिबान को यहां पे रास्ते से हटाना चाहता है? जब तक ये क्लैरिटी हमें pakistan के स्टैंड को लेकर नहीं मिल जाती है, it is very difficult to say कि ये Durand Line फिर भले ये fencing करें या ना करें, इसके इंप्लीकेशंस क्या होने वाले हैं, ये देखना काफी पेचीदा होगा, काफी ज्यादा टेढ़ा होगा। देखते हैं आगे जाके क्या होता है। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा, Unacademy आपके लिए एक नया ऑफर लेकर आया है। This is Unacademy promise. अगर आप लोग दो साल से अधिक का कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हैं दोस्तों, तो आपके लिए Unacademy एक प्रॉमिस लेकर आया है कि आपको एक साल का एक्सटेंशन मिल जाएगा अगर आपका दो साल के अंदर अंदर UPSC एग्जाम क्लियर नहीं होता है। याद रखिए ये ऑफर केवल एक से लेकर सात जुलाई तक ही वैलिड है। पहली बार ऐसा ऑफर Unacademy के द्वारा जारी किया गया है। इसके अतिरिक्त आपकी टेस्ट सीरीज का ऑफर अभी भी चल रहा है, आपके कॉम्बो का ऑफर अभी भी चल रहा है। याद रखिए आपको यही वाला कोड यूज करना है in order to get the maximum possible discount on Unacademy. इसमें आपको मेरे द्वारा इंडियन ज्योग्राफी का कोर्स भी अवेलेबल हो जाएगा और Unacademy के अन्य एजुकेटर्स के सारे के सारे कोर्सेज आपको अवेलेबल करवा दिए जाएंगे। इतना ही नहीं, Unacademy आपके लिए नया एक चैनल लेकर आया है जो कि प्राइमरीली आपकी टेस्टिंग के लिए होगा, अनरावल upsc. इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसको आप लोग जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट, Unacademy का फ्री इनिशिएटिव है, विक्ट्री सीरीज चल रही है जिसकी क्लासेस कल से शुरू होने वाली हैं तीन जुलाई से। इसको भी आप लोग ज्वाइन करिए एंड ऑल्सो कॉम्बैट में भी आप लोग हिस्सा ले सकते हैं to get the scholarship from Unacademy and we have a free test series जिसमें अगेन आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you for listening guys, stay tuned and stay safe.